जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। साथियों, पिछले कुछ वर्षों से देखने में आ रहा है, जो भी शासन की, पहले कांग्रेस फिर भाजपा, इन्होंने देश की जनता के साथ हर जगह अन्याय किया है। भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिला, बलात्कार की घटनाएँ बढ़ गईं, अपराध बढ़ गए, रोजगार के अवसर कम हो गए। कांग्रेस ने जो वादे किए थे वो भी पूरे नहीं हुए कि हम देश को उच्च स्तर पर ले जाएँगे। उसके बाद विभिन्न मुद्दों को लेकर जनता की समस्याओं को बरगला कर भाजपा यानी मोदी सरकार ने भी कुछ गलत कदम उठाए। जनता की समस्याएँ जस की तस रहीं। दो करोड़ नौकरियाँ हर वर्ष नहीं मिली। डॉलर का रेट रुपए के बराबर हो जाएगा, तिरपन रुपए की जगह पचासी हो गया, नहीं हुआ। हवाई चप्पल पहनने वाला हवाई जहाज में यात्रा करेगा, लॉकडाउन के कारण मजदूर सड़कों पे आ गए, नहीं हुआ। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान चला, ओलंपिक महिला खिलाड़ी सड़कों पर आ गई अन्याय को लेकर, उनके साथ न्याय नहीं हुआ। और पढ़ाई की जगह, बेटी पढ़ाओ की जगह मंदिर मस्जिद मुद्दे पर उलझा दिया गया। तो वर्तमान में यह देखा जा रहा है, आज तक जो भी राजनीतिक पार्टियाँ आई है उन्होंने जनता को मूर्ख बनाकर शासन किया है। उनका जनता की, पीड़ित जनता की समस्याओं से कोई मतलब नहीं है। आज सबकी मुख्य समस्या है रोटी, कपड़ा और मकान। सबको शिक्षा मिलनी चाहिए बच्चों को, वो भी निःशुल्क रूप से, जैसे एक गरीब से गरीब का बच्चा भी पढ़ सके। सबको रोजगार मिलना चाहिए कि अपने पैरों पर खड़ा होकर वह परिवार का पालन पोषण कर सके। सबको न्याय मिलना चाहिए। पाँच करोड़ मुकदमे अभी विचाराधीन हैं, उनका फैसला नहीं हुआ, न्याय में भी देरी हो रही है। स्वास्थ्य चिकित्सा जो सुविधाएँ हैं वो दिनों दिन महँगी होती जा रही हैं। मतलब आम और मध्यम वर्गीय जनता पीड़ित और परेशान है। छिहत्तर वर्षों में उनकी कोई बात नहीं हुई है। आज सेना दिवस है। सेना दिवस पर हम आपको वचन देते हैं कि हमने खुद पूरे दुनिया में घूमा है। यहाँ बैठ के हम सिर्फ बातें नहीं करते, पुणे गए, पटना गए, दिल्ली गए, पूरे देशों की यात्रा भी की है कि हमको चरित्रवान, ईमानदार, निडर लोगों की जरूरत है। तो हमें अब वह तलाश हमारी पूरी हो चुकी है।
हमें पूर्व सैनिक मिले हैं जिनका जज्बा ईमानदारी का रहता है, जो सीमाओं की रक्षा करते हैं, देश की रक्षा करते हैं। देश में जब भी कोई आपदा आती है, जब पुलिस से कंट्रोल नहीं होता है, तो नेतागण सीमा से या जितने भी सैनिकों के हैं उनको बुलाते हैं, तब सैनिक पूरे देश की रक्षा करते हैं। आज देश संकट में है, वह भी गहरे संकट में है। रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य, सुरक्षा की कोई भी बात भ्रष्ट नेता नहीं करते। आप हर सरकारी डिपार्टमेंट में जाओ, आपका बिना पैसे के कोई काम नहीं होता, जबकि जनता भरपूर टैक्स देती है, लेकिन उसको उस हिसाब से सुविधाएँ नहीं मिलती है। तो हमने एक मंच चुना है, भारतीय जवान किसान पार्टी। इसमें हम सभी लोगों को कहना चाहते हैं कि इसमें जवान भी हैं, यानी सैनिक भी हैं, किसान भी हैं, अन्नदाता भी हैं, इसमें हमारे मजदूर भाई भी हैं, छोटे व्यापारी भी हैं, युवा वर्ग भी है, नारी शक्ति भी है। तो उसमें हमने सबको सम्मिलित किया है। भारतीय जवान किसान पार्टी यानी देश के जवान, देश के किसान और संपूर्ण भारतीय, भले चाहे वह व्यापारी हो, मध्यम वर्गीय छोटा व्यापारी, भले वह युवा हो, भले वह नारी शक्ति हो। तो हमने विभिन्न लोगों को, जनता के समूह को एकजुट करके चरित्रवान ईमानदार लोगों को एकजुट करने का काम किया है और हमें सफलता भी मिली है। तो हमें आपसे वादा करते हैं और आपको वचन देते हैं कि भारतीय जवान किसान पार्टी ईमानदारी को दिखाते हुए, चरित्रवान को दिखाते हुए देश के भविष्य को सुनहरा बनाने का काम करेगी। हमारे जो वादे हैं झूठे वादे नहीं हैं, जुमलेबाजी वाले वादे नहीं हैं, मूर्ख बनाने वाले वादे नहीं हैं। हमारे नेक इरादे ही हमको सफलता दिलाएँगे। सबसे बड़ी बात तो हमें पैसों की कोई लालच नहीं है। हम, हमारे लिए सबसे बड़ी है इज्जत, और जिसके लिए सबसे बड़ी इज्जत है वह बिकाऊ नहीं टिकाऊ होता है। तो हमारे भारतीय जवान किसान पार्टी में जो भी सदस्य या पदाधिकारी हैं वह बिकाऊ नहीं टिकाऊ हैं। पैसों के बल पर वह काम नहीं करते, वो अपनी इज्जत को कायम रखते जनता की सेवा करने का काम करते हैं। हमें नेता नहीं बनना है, हमें जनता का वह डॉक्टर बनना है जो वह जड़ से बीमारी को खत्म कर दे। और हमारे भारत में बीमारी क्या है? महँगी शिक्षा। एक बच्चा भी पढ़ता तो उसके लिए उसके माँ बाप करो लाखों करोड़ों खर्च करते हैं। महँगी चिकित्सा हर जगह लूटा जा रहा है। महँगा न्याय, न्याय आपको सुलभ नहीं है। रोजगार की तो बात ही नहीं होती, बड़े-बड़े पूंजीपतियों का साथ दिया जाता है और मध्यम वर्गीय गरीब होता जाता है। इसलिए देश में दो दो हज़ार चौदह में पचपन लाख करोड़ देश का कर्ज था, आज बढ़ के 205 लाख करोड़ हो गया है, क्योंकि इनकी कोई नीति नहीं है। अभी अभी 22 जनवरी को राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा समारोह हो रहा है। हम भी राम भक्त हैं, हम भी राम के आदर्शों को पालन करते हैं, लेकिन राम के नाम पर कालनेमी जैसे मूर्ख लोग जो जनता को मूर्ख बनाते हैं, उनका विरोध करते हैं। आज की सरकार आपको रोजगार की बात नहीं करती, आपकी शिक्षा की बात नहीं करती, आपके चिकित्सा की बात नहीं करती, आपके न्याय की बात नहीं करती। वह सभी बातें भारतीय जवान किसान पार्टी पूरी करेगी। हम आपसे वचन वचन देते हैं, आपको वादा करते हैं, क्योंकि ये राष्ट्र का झंडा हमारे ऊपर सिर पर है और हमारे पास धर्म भी है, यानी महाकाल और महाकाली। धर्म क्या होता है? सत्य की रक्षा, असत्य का सर्वनाश। आज जो शासन पर बैठे हैं वो पाखंडी हैं, असत्य के बल पर शासन पर बैठे हैं। राम के नाम पर लोगों को लूटा जा रहा है, लेकिन राम राज नहीं लाया जा रहा है।